Hello everyone and welcome to this series on algorithms. तो काफ़ी टाइम से मैं प्लान कर रहा था कि मैं एक सीरीज़ लेकर आऊँ यूट्यूब पर जिसके अंदर हम बहुत सारी algorithms के बारे में डिस्कस करेंगे। अब जनरली आपको पता है मेरी ज़्यादातर जो क्लासेस होती हैं वो GATE की होती है या फिर N T U G C NET की होती है, लेकिन वहाँ पर मैं स्पेसिफिक टॉपिक्स ही वहाँ पर आते हैं। मतलब जो GATE का जो सिलेबस है वो बहुत लिमिटेड है और even N T U G C NET का सिलेबस जो है वो भी काफ़ी लिमिटेड है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी algorithms हैं जो बहुत सारी जॉब के लिए बेनिफिशियल होता है। चाहे आप Placements की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप खुद के लिए फ्यूचर में कुछ आप लर्न करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए algorithm is like must, right. और ये जो सीरीज़ है this is a long series, शायद एक साल या दो साल पूरा टाइम लगेगा पूरी सीरीज़ को कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि इतनी algorithms है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास Greedy Algorithms हैं, तो Greedy Algorithms के लिए मेरे पास एटलीस्ट 300 से लेकर 400 type of algorithms and problems are there, जो हम स्लोली स्लोली सब कुछ हम लोग कवर करेंगे। कोशिश यही रहेगी कि मैं ऑलमोस्ट हर दिन आपके साथ ऑनलाइन आऊँ या फिर रिकॉर्डिंग करूँ और रिकॉर्डिंग के साथ साथ ये पूरी सीरीज़ को मैं आपके साथ कवर करूँ। अब पूरी सीरीज़ के लिए आपको सी या फिर सी प्लस प्लस या जावा आपको आनी चाहिए, क्योंकि आ, मैं कोशिश तो करता हूँ, जनरली मैं पढ़ाता हूँ सी के अंदर ही, सी programming के अंदर ही, लेकिन कई जगह पर काफ़ी इजी होता है प्रॉब्लम को सॉल्व करने का इन जावा और सी प्लस प्लस। तो मैं कोशिश करूँगा, कोशिश तो यही रहेगी सबसे पहले सी से ही कवर किया जाए और जहाँ जहाँ पर ज़्यादातर algorithms आएंगी मैं उनको सी प्लस प्लस या जावा से भी कवर करने की पूरी कोशिश करूँगा। ओके, अब स्टार्ट करने से पहले आ, हम लोग देख रहे थे हम लोग क्या क्या हम लोग यहाँ से कवर करेंगे। सबसे पहले मैं बेसिक algorithms के बारे में कवर करेंगे। ऑब्वियसली जो चीज़ें यूट्यूब पर है, मतलब जो GATE पर है, तो GATE को तो मैं ऑलरेडी आपको ऑलरेडी कवर कवर कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश ऐसी रहेगी ज़्यादातर उन algorithms पे ज़्यादा फोकस करेंगे जो GATE के सिलेबस में नहीं आते। उसके अलावा हमारे पास जो ओप्स के कॉन्सेप्ट है उस पर हम काम करेंगे। हम यहाँ पर बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक हम बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। और इवन अगर जहाँ पर टाइम होगा, जहाँ पर नीड होगी, वहाँ पर इंटरव्यूज़ के भी बहुत प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और उसकी प्रैक्टिस भी करने की पूरी कोशिश करेंगे।
अब किस किस तरह के algorithms हम यहाँ पर कवर करते हैं? सबसे पहला होता है आपके पास Analysis of Algorithms. जो कॉन्सेप्ट है मैंने यूट्यूब पे बहुत अच्छे से मैं इसको कवर किया है, आप लोगों ने मेरी वीडियोस बहुत अच्छे से पसंद भी किया है आप लोगों ने, तो obviously that will be very beneficial. जो हमारे पास Searching Algorithms हैं, तो Searching Algorithms सिर्फ दो तीन चार algorithms हैं जो हम लोग यहाँ से कवर करते हैं, जो GATE के अंदर आता है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी algorithms हैं जो सर्चिंग में आती है। ऑब्वियसली उसको हम अप्लाई करने की, हम उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। A part of this sorting algorithms. अब जब GATE की जो बच्चा तैयारी करता है, GATE के अंदर सॉर्टिंग एल्गोरिथम में सिर्फ नाइन से लेकर ट्वेल्व ऐसी algorithms हैं जो आती हैं, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप के Sorting Algorithms हैं, हम उसको फोकस करेंगे, उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। अ पार्ट ऑफ दिस हमारे पास Graph Algorithms होंगी, और graph algorithms is very tricky, क्योंकि चाहे आप, अ, बहुत सारी कंप्यूटर नेटवर्क्स के भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसको सॉल्व करने के लिए हम Graph Algorithms को यूज़ करते हैं, तो ऑब्वियसली इसको कवर करेंगे। पार्ट ऑफ दिस हम पैटर्न, अ, जो Searching Algorithms है इसको कवर करेंगे। अब जो Pattern Searching Algorithms हैं वो GATE में नहीं आता, बट दो तीन ऐसी algorithms हैं जो NTA UGC NET में आती हैं, बट उसके अलावा भी बहुत सारी और भी पैटर्न algorithms हैं जिसको हम कवर, कवर करेंगे। Then you have geometric algorithms, ये GATE में और UGC NET दोनों में नहीं आता, जो हम कवर करेंगे। Mathematical Algorithms हम लोग कवर करेंगे जो कि GATE में और UGC NET दोनों ही सिलेबस में नहीं आता। ऑब्वियसली ये पूरा जो टॉपिक रहेगा वो Placements के बेसिस पर ज़्यादा फोकस रहेगा। हम bitwise algorithms हम लोग कवर करेंगे, फिर हम Randomized Algorithms के बारे में हम डिस्कस करेंगे। अब Greedy Algorithms और Dynamic Programming आती है। अब जनरली Greedy Algorithms और Dynamic Programming बहुत ही लिमिटेड सिलेबस में आता है, GATE और UGC NET दोनों के अंदर बहुत ही लिमिटेड आता है। लेकिन फिर मैं उसके अलावा ज़्यादातर जो मेरा डिस्कशन रहेगा जो कि सिर्फ GATE के सिलेबस से आउट यानी कि उससे बाहर से जो चीज़ें आती है मैं वहाँ से फोकस करूँगा। सेम Dynamic Programming में भी, और Dynamic Programming जो बच्चा Placements की तैयारी कर रहा है उसके लिए dynamic programming is must, right, वो बहुत इंपॉर्टेंट है Placements में। और जो अच्छी जो, अ, कंपनीज है वहाँ पर जो क्वेश्चंस आते हैं वो Dynamic Programming के बारे में ही आती है। उसके अलावा हम Divide and Conquer algorithms के बारे में हम डिस्कस करेंगे, अ, बैक, ना, backtracking के बारे में हम डिस्कस करेंगे और Bra-, Branch and Bound के बारे में हम लोग यहाँ से डिस्कस करेंगे। राइट, आई थिंक स्पेलिंग जो मेरी पीपीटी है उसमें थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, but anyways you understand this is ना, अ, Branch and Bound. Okay, so ये सभी algorithms हम अपनी क्लास में कवर करेंगे। I hope कि पूरी सीरीज़ जो है आपको अच्छी लगेगी और बहुत ज़्यादा इन डेप्थ डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन क्रिस्प जो एक कॉन्सेप्ट है वो बताने का पूरा मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी और ज़्यादातर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। मैं ज़्यादातर कोशिश तो ये करूँगा कि रिकॉर्डिंग पर ही ज़्यादा दूँ, क्योंकि काफ़ी बार जब हम रिकॉर्डिंग जो क्लासेस होती है उसमें डिस्ट्रैक्शन नहीं होती, लेकिन जो ऑनलाइन आती है ना, मुझे लगता है कई बार वहाँ पर डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। इसी वजह से ज़्यादातर जो मेरा फोकस रहेगा वो रहेगा कि मैं रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग जो है वो देने की पूरी कोशिश करूँगा, ताकि डिस्ट्रैक्शन मिनिमम से मिनिमम रहेगी और एक छोटे शॉर्ट सीरीज़ पे भी वीडियोस को हम मतलब कॉन्सेप्ट को समझाएंगे और पूरी रिसर्च तरीके से पूरे कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करूँगा। Okay, let us start. Okay, और स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ लाइक दिस वीडियो और आप अपने फ्रेंड्स को भी बता सकते हैं कि एक सीरीज़ आ रही है और we can continue. Okay, thank you.